नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों UP triple S C P E T दो हज़ार तेईस के लिए जो है हिस्ट्री की जो हम क्लास चला रहे हैं उसमें हमने पहला वीडियो अपलोड कर दिया था सिंधु घाटी सभ्यता का। सिंधु घाटी सभ्यता का पहला वीडियो जो था वह उसकी थ्योरी क्लास का था। आज के इस क्लास में हम सिंधु घाटी सभ्यता से जुड़े इंपॉर्टेंट एम सी क्यूज़ को कवर करने वाले हैं। अगर आपने थ्योरी क्लास इसकी नहीं देखी तो उसको आप जरूर देख लीजिएगा, उसके बाद ही आप इस एम सी क्यूज़ की क्लास को अटेंड कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यह जो वीडियो आपका है PET 2023 की परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। तो पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। पहले प्रश्न में पूछा क्या गया है, निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा स्थल भारत में स्थित है? आपको उस हड़प्पा स्थल का नाम पहचानना है जिसकी वर्तमान में लोकेशन इंडिया में यानी कि भारत में है। तो आप याद रखिएगा वर्तमान में जो है भारत में कौन सा हड़प्पा स्थल स्थित है निम्नलिखित में से, तो आप याद रखिएगा इसका नाम है दैमाबाद। दैमाबाद आपको मिलेगा महाराष्ट्र में, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तथा मोहनजोदड़ो के वर्तमान लोकेशन, लोकेशन कहाँ पर है, तो मोहनजोदड़ो जो है वर्तमान में आपको मिलेगा पाकिस्तान में इसकी लोकेशन है, तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। वहीं सूर तुगई की लोकेशन आपको मिलेगी अफगानिस्तान में, ये फैक्ट भी आप याद रखिएगा। जो सूर तुगई है इसकी लोकेशन आपको वर्तमान में मिलेगी कहाँ पर, तो इसकी लोकेशन आपको मिलेगी अफगानिस्तान में। और इसके अलावा गनवेरी वाला की लोकेशन भी आपको मिलेगी पाकिस्तान में। तो ऊपर के तीन जो हैं आपके बाहर, भारत के बाहर स्थित हैं, लेकिन चौथा वाला दैमाबाद आपको मिलेगा और इंडिया के महाराष्ट्र में, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तो ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर हड़प्पा सभ्यता की पहली खगोलीय वेधशाला पाई गई थी? तो हड़प्पा सभ्यता की जो पहली खगोलीय वेधशाला है यह कहाँ पर पाई गई थी? बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम ओरिएंटेड प्रश्न है, तो इसके बारे में आपको बताना है। तो आप याद रखिएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, गोला धोरो, जो कि गुजरात में यह लोकेशन है, यहाँ पर हड़प्पा सभ्यता की पहली खगोलीय वेधशाला पाई गई थी। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा गोला धोरो, जो कि सॉरी यहाँ पे धौलावीरा हो जाएगा, सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है। यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, गुजरात का धौलावीरा। ऑप्शन आपका बी वाला यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा, मिस्टेक को आप करेक्ट कर लीजिएगा। और जो हड़प्पा सभ्यता से संबंधित पहली खगोलीय वेधशाला थी यह गुजरात के धौलावीरा में पाई गई थी, तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, हड़प्पा सभ्यता की प्रसिद्ध नर्तकी की मूर्ति जो है किस पदार्थ का उपयोग करके बनाई गई थी?
तो आप याद रखिएगा, जो हड़प्पा सभ्यता की फेमस प्रसिद्ध नर्तकी की मूर्ति थी, यह ब्रॉन्ज यानी कि कांसे का इस्तेमाल करके बनाई गई थी। तो ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है, कांसा को हम ब्रॉन्ज के नाम से जानते हैं, तो इसी का जो है इस्तेमाल करके यह नर्तकी की मूर्ति बनाई गई थी। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। तथा यह जो नर्तकी की मूर्ति थी कहाँ से प्राप्त हुई थी, मोहनजोदड़ो से। इसके बारे में भी आप याद रखिएगा, मोहनजोदड़ो से जो है यह नर्तकी की मूर्ति प्राप्त हुई थी। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, पशुपति की। ऑप्शन आपका यहाँ पे बी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग जो है पशुपति की पूजा किया करते थे। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता में और सिंधु घाटी सभ्यता के निम्नलिखित स्थानों में से कौन सा स्थान सिंधु नदी के किनारे अवस्थित है? मैंने आपको पिछले वाले क्ला, क्लास में जो थ्योरी क्लास थी, सिंधु घाटी सभ्यता के जो इम्पोर्टेंट स्थल है उनकी लोकेशन किस नदी के तट पर थी, मैंने आपको पढ़ाया था। अगर आपने पिछला वाला वीडियो देखा होगा तो इस प्रश्न का आसानी से आंसर आप दे पाएंगे। तो निम्नलिखित में से कौन सा स्थल आपको मिलेगा सिंधु नदी के किनारे? तो आइए बात कर लेते हैं। तो लोथल आपको मिलेगा गुजरात में और यह जो आपका भोगवा नदी के तट पर है, लोथल भोगवा नदी हो जाएगा आपका। मोहनजोदड़ो आपका पाकिस्तान में है और इसकी लोकेशन जो है सिंधु नदी के तट पर है, तो इसके बारे में आप याद देखिएगा। कालीबंगा आपको मिलेगा घग्गर नदी के तट पर, कहाँ पर? तो राजस्थान में घग्गर हो जाएगा आपका ये। इसके बाद हड़प्पा आपको कहाँ पर मिलेगा? रावी नदी के तट पर, तो इसके बारे में आप याद देखिएगा। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, मोहनजोदड़ो की जो लोकेशन है यह सिंधु नदी के किनारे पर है, तो इसके बारे में आपको याद रखना। ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, सिंधु घाटी सभ्यता में कालीबंगा निम्नलिखित में से किसके लिए फेमस या प्रसिद्ध था? तो कालीबंगा किसके लिए प्रसिद्ध था? तो मिट्टी के पात्र या मिट्टी के बर्तन के लिए जो है कालीबंगा प्रसिद्ध था। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा। तथा यह जो कालीबंगा है इसकी लोकेशन कहाँ पर है? तो कालीबंगा आपको मिलेगा राजस्थान में। तो ये फैक्ट भी आप याद रखिएगा, लोकेशन भी आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है। तो कालीबंगा आपको मिलेगा कहाँ पर? राजस्थान में मिलेगा। और यह किस लिए फेमस था? तो मिट्टी के पात्र के लिए यह फेमस था। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद जो अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर दिया गया है, सिंधु सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता किससे संबंधित है? प्रागैतिहासिक युग से, आद्य ऐतिहासिक युग से, ऐतिहासिक युग से या उत्तर ऐतिहासिक युग से? तो आप याद रखिएगा जो सिंधु घाटी सभ्यता है इसका संबंध किससे हो जाएगा? आद्य ऐतिहासिक युग से, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा, आद्य ऐतिहासिक युग से। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, हड़प्पा सभ्यता की खोज जो है किस वर्ष हुई थी?
तो हड़प्पा सभ्यता की जो खोज है यह 1921 में हुई थी। आपको उस व्यक्ति का नाम बताना है जिसने हड़प्पा सभ्यता की खोज करी थी। मैंने पिछले वाले वीडियो में इसके बारे में आपको बताया हुआ है। तो 1921 में किस व्यक्ति के द्वारा हड़प्पा सभ्यता की खोज करी गई थी, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, धौलावीरा किस राज्य में अवस्थित है? यह फेमस सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल धौलावीरा है। आपको बताना है कि इसकी लोकेशन जो है किस राज्य में है। तो धौलावीरा आपको मिलेगा जो गुजरात का कच्छ जिला है वहाँ पर, यानी कि राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। गुजरात के कच्छ जिला में यह लोकेशन आपको देखने को मिल जाएगी। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, हड़प्पा काल का इनमें से कौन सा नगर तीन भागों में विभाजित था? हड़प्पा काल का वह कौन सा नगर है जो तीन भागों में विभाजित था, आपको बताना है। तो आप याद देखिएगा, राइट आंसर क्या हो जाएगा, धौलावीरा। जो धौलावीरा था यह आपको मिलेगा कहाँ पर, तो गुजरात में मिलेगा, और यह जो है तीन भागों में विभाजित था। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल घग्गर नदी के तट पर स्थित है? नदी और इम्पॉर्टेंट हड़प्पा स्थल, यहाँ से प्रश्न प्रीवियस ईयर की परीक्षाओं में पूछे गए हैं। तो पिछले वाले वीडियो में मैंने जो भी इम्पोर्टेंट लोकेशन बताई हैं वे किस नदी के तट पर अवस्थित है उसको आप जरूर देख लीजिएगा। तो घग्गर नदी के तट पर इनमें से कौन सी लोकेशन आपको मिलेगी, तो कालीबंगा। कालीबंगा आपको मिलेगा राजस्थान में, और यह जो है घग्गर नदी के तट पर अवस्थित है। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा। वहीं लोथल गुजरात में है और यह भोगवा नदी के तट पर है। मोहनजोदड़ो पाकिस्तान में सिंधु नदी के तट पर, तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल सिंधु घाटी की सभ्यता से संबंधित नहीं है? सिंधु घाटी की सभ्यता से इनमें से कौन सा स्थल संबंधित नहीं है, आपको बताना है। तो कालीबंगा का संबंध सिंधु घाटी सभ्यता से है, बनावली का संबंध है, लोथल का संबंध है, लेकिन काशी का संबंध जो है सिंधु घाटी सभ्यता से नहीं है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता थी? कांस्य युग, नवपाषाण युग, पुरापाषाण युग या लौह युग? तो मैंने आपको कल वाले क्लास में बताया था कि जो सिंधु घाटी सभ्यता थी या जो हड़प्पा सभ्यता थी यह नगरीकृत सभ्यता थी। पहली चीज़ तो आपको ये याद रखनी है, नगरीकृत सभ्यता थी एवं कांस्य युगीन सभ्यता थी। तो दोनों आपको याद रखना है। जो हड़प्पा सभ्यता थी यह नगरीकृत और कांस्य युगीन सभ्यता थी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए वाला यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, सिंधु घाटी सभ्यता के लिए मेसोपोटामियाई रिकॉर्डों में निम्नलिखित में से किस शब्द का प्रयोग किया गया था?
तो मैंने आपको बताया था कल कि जो मेसोपोटामिया के सम्राट का अभिलेख है, उसके अभिलेख से यह हमें जानकारी मिली है कि हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे उसके यहाँ व्यापार करने के लिए जाया करते थे। तो हड़प मेसोपोटामिया के सम्राट का जो अभिलेख है उसमें हड़प्पा सभ्यता के लोगों के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है? तो आप याद देखिएगा मेलुहा का, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा, मेलुहा का। तो ऑप्शन आप बी आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, लोथल किस नदी के तट पर स्थित है? लोथल एक गुजरात में अवस्थित इंपॉर्टेंट हड़प्पा काल का स्थल है और यह जो एक फेमस बंदरगाह भी था और इसकी लोकेशन किस नदी के तट पर है? तो भोगवा नदी के तट पर। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, भोगवा आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, किस हड़प्पाई स्थल से फारस की मुद्रा प्राप्त हुई है? फारस की जो मुद्रा है किस हड़प्पा स्थल से प्राप्त हुई है? तो लोथल से। ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, लोथल से जो है हड़प्पा फारस की जो है मुद्रा प्राप्त हुई थी। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, मोहनजोदड़ो का क्या अर्थ होता है? यहाँ मोहनजोदड़ो का अर्थ पूछा पूछा गया है कि मोहनजोदड़ो का जो है क्या अर्थ होता है, क्या मीनिंग होता है, आपको बताना है। तो आप याद रखिएगा मोहनजोदड़ो का क्या अर्थ होता है? मृतकों का टीला, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है, मृतकों का टीला। इसकी वर्तमान लोकेशन आपको मिलेगी पाकिस्तान में सिंधु सिंधु नदी के तट पर। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, सिंधु घाटी सभ्यता के विकसित अवस्था में निम्नलिखित में से किस स्थल के घरों में कुओं के अवशेष देखने को मिले हैं? तो कुओं के जो अवशेष हैं यह देखने को कहाँ पर मिले थे? मोहनजोदड़ो में। ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, मोहनजोदड़ो से जो है कुओं के अवशेष प्राप्त हुए थे। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत या सबसे बड़ा भवन कौन सा है? तो आप याद देखिएगा मोहनजोदड़ो का जो सबसे बड़ा भवन है इसको हम बोलते हैं ग्रेट ग्रेनरी, यानी कि अन्नागार। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, अन्नागार को हम ग्रेट ग्रेनरी के नाम से भी जानते हैं, यानी कि अन्न कोठार भी इसको आप कह सकते हैं। तो यह जो है मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत या सबसे बड़ा भवन था। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। तथा मोहनजोदड़ो से ही ग्रेट बाथ यानी कि विशाल स्नानागार के साक्ष्य भी मिले थे मोहनजोदड़ो से ही। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ग्रेट ग्रेनरी यानी कि अन्नागार। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्न में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता का एक बंदरगाह शहर माना जाता है? मैंने कल बताया था आपको कि किस सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल से डॉकयार्ड के साक्ष्य मिले थे। डॉकयार्ड यानी कि आपके बंदरगाह के साक्ष्य मिले थे। तो यह आपको मिलेगा गुजरात में, इस इसका नाम है लोथल और यह जो है आपका भोगवा नदी के तट पर है। यहीं से जो है आपके डॉकयार्ड यानी कि बंदरगाह के साक्ष्य प्राप्त हुए थे, यानी कि इसको बंदरगाह शहर भी कहा जाता था। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, <clears throat> किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता से प्राप्त नहीं हुए हैं?
तो घोड़ा के अवशेष प्राप्त हुए हैं, गाय के प्राप्त हुए हैं, हाथी के प्राप्त हुए, लेकिन शेर के अवशेष जो हैं सिंधु घाटी सभ्यता से प्राप्त नहीं हुए हैं। तो ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो आप याद रखिएगा, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का सबसे फेमस व्यवसाय था, बिजनेस था कृषि, तथा सबसे पहले जो है कपास को पैदा करने का जो श्रेय है सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को ही दिया जाता है। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, सबसे पहले कपास को पैदा करने का जो श्रेय है सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को दिया जाता है। तो ये फैक्ट भी आप याद रख सकते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी है? तो मैं आपको बता दूं, जो सिंधु घाटी सभ्यता है इसकी लिपि अभी तक अज्ञात नहीं है, यानी कि अज्ञात लिपि है। तो आप याद रखिएगा, सिंधु घाटी सभ्यता की जो लिपि थी वह अज्ञात लिपि थी। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे जो ए है बिल्कुल सही हो जाएगा, अज्ञात। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, तो यह आपका लास्ट प्रश्न था। जो भी इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके बन सकते थे सिंधु घाटी सभ्यता से रिलेटेड, उनको हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। तो आपकी दो क्लास सिंधु घाटी सभ्यता की हो गई, एक आपकी थ्योरी क्लास और एक आपकी एमसीक्यूज़ की क्लास। इन दोनों को आप जरूर से देख लीजिएगा। अगर आप दोनों वीडियोज़ को देख लेते हैं तो आपका सिंधु घाटी सभ्यता का जो टॉपिक है पूरी तरह से तैयार यानी कि कंप्लीट हो जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.